घबराने की कोई जरूरत नहीं। मेरे बेटे की एंट्री मतलब इन बदमाशों को डिसेंट्री।
खुद को समझता क्या?
क्या स्मगलिंग के लिए इंटरनेशनल हुए हैं पुष्पाराज? क्या चाइना जाएंगे पुष्पाराज? नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है Bollygrad Studioz में और मैं हूं आपके साथ अनुष्का त्यागी। pushpa फिल्म में जब allu arjun ने अपने किरदार के साथ एक ऐसी कहानी को दिखाया जिसके बारे में पहले कभी बात नहीं की गई थी, तो सभी ने उसे पसंद किया था। जी हाँ दोस्तों, ये बात तो आप सब जानते ही हैं कि pushpa फिल्म में हमने लाल चंदन की तस्करी की कहानी देखी और ये देखा कि कैसे इसके बड़े से जाल में कई किरदार फंसे हुए हैं और इन किरदारों में से एक है हमारे पुष्पा राज। allu arjun की ये फिल्म दो हिस्सों में बनाई जाएगी और पहली फिल्म को देखने के बाद फैंस ये देखने के लिए बेकरार हैं कि इस कहानी में आगे क्या ट्विस्ट एंड टर्न्स आते हैं। ये बात तो सभी जानते ही हैं कि allu arjun अपनी फिल्म में भरपूर एडवेंचर और रोमांस को लेकर चलते हैं, तो एक बात तो तय है कि हमें pushpa के सीक्वल में एक ऐसी कहानी देखने को मिलेगी जो कि हमें और ज्यादा एंटरटेन करने वाली है। लेकिन दोस्तों, आपको बता दें कि ऐसा सुनने में आया है कि इस बार हो सकता है कि हमें एक इंटरनेशनल ट्रिप लगाते हुए दिख जाए हमारे पसंदीदा किरदार पुष्पा राज। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि pushpa फिल्म की शुरुआत में दिखाया गया था कि साउथ में जो लाल चंदन की स्मगलिंग हो रही है और इसके लिए कैसे पैतरे आजमाए जाते हैं, ये सब फिल्म का हिस्सा था। अब सुनने में ये आया है कि फिल्म के सीक्वल में ये कहानी और आगे बढ़ेगी और हमें देखने को मिलेंगे allu arjun इस नेटवर्क की जड़ तक पहुंचते हुए। और ये देखने के लिए हमें थोड़ा इंतजार करना पड़ेगा क्योंकि pushpa फिल्म का सीक्वल अभी शूट हो रहा है और जल्द ही हमें इस इंटरनेशनल ट्रिप की कंफर्मेशन की खबर भी मिल जाएगी। आपको बता दें दोस्तों कि जहां pushpa फिल्म में हमने इस नेटवर्क के बारे में बहुत जाना है और इसे बहुत ही ज्यादा दिलचस्प तरीके से बड़े पर्दे पर दिखाया गया, वहीं यही उम्मीद हम फिल्म के सीक्वल से भी कर सकते हैं। तो देखने लायक बात ये होगी कि क्या फिर से हमें एक ऐसे नेटवर्क के बारे में और कहानी सुनने को मिलेगी या फिर इस बार pushpa की इस इंटरनेशनल ट्रिप की हो सकती है कोई और वजह। ये देखने के लिए हमें थोड़ा सा इंतजार करना पड़ेगा, लेकिन तब तक के लिए हम बेकरार हैं इस कहानी को आगे बढ़ते हुए देखने के लिए। आपको बता दें कि pushpa 2 फिल्म को काफी बड़े लेवल पर बनाया जा रहा है और लोगों के बीच इस फिल्म को लेकर काफी एक्साइटमेंट और जोश भी देखने को मिल रहा है। अब जब भी फिल्म थिएटर्स में आएगी क्या धमाका होगा ये तो फिल्म के रिलीज के बाद ही पता चलेगा। तो आप लोग बताइए कि आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने ज्यादा एक्साइटेड हैं। साथ ही बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए Bollygrad Studioz को। हमारी आज की राइटर हैं सान्या।